असलाम अलेकुम आज हम बनाने जा रहे हैं चीज कुलापा एक कप पानी ले लिया है सॉस पैन में एक कप शक्र डाल देंगे इसमें गैस ओन करके इसका शीरा बना देंगे शक्र को में मैल्क होने तक 3 मिर तक उबाल दिया है मेडियम फ्लेम पे अब शक्र मैल्क हो चुके थोड़ा सीरप भी गाड़ा हो चुका है अगर आपको जादा मीठा चाहिए तो आप एक कप के बदले दो कप शक्र डालिए इसमें यह फ्रोजन कुनाफा डूर लिया है मैंने सुंबूला का इसको मैंने इस तरह से खोल दिया है खोल कर इन्हें रख दिया है डिश में आपको यह कुनाफा डू अमजॉन पे भी अवलेबल हो सकता है कर देंगे मिक्स कर देंगे हाथ से इसी ज्यादा लग रहा है तो हाथ से मिक्स कर लो मैंने इसमें अनसोल्टेट बटर डाला है इस तरह से इसको तोड़ कर निकाल कर खोल कर 4 टेबर स्टून मेल्टेट बटर डालकर मिक्स कर दिया था एक कब पानी भी डाला था इसमें मिक्स करते टाइम इसको मिक्स करके रख दिया इसको अच्छे से सॉफ्ट हो गई है अभी केक टीन पे बटर लगा दीजिए सब तरफ बटर मैंने सारी जगे पे लगा दिया है टीन में अब यह कुनाफा दो इसमें बटर से मिक्स किया हूँ स्प्रैट करेंगे कर दो है जगी करें किया हूँ सुटे करें कि एक अच्छे सारी जगे इसमें अच्छे सारी जगे है जगे अच्छे से स्प्रेट लगए अच्छे से टीन तर्वर्वार रख अबादा से से खाया है यह श्रेड़ेड़ मॉज्रेला चीज है यह इसको बिछा देंगे 240 ग्राम्स मॉज्रेला चीज इसके उपर बाकी के कुनाफा डो मैंने स्प्राइड कर दिया है इसको इस तरह से फ्लाटन करेंगे स्पून से अब इसको उपर नीचे बेक करने के लिए रखेंगे दोनों तरफ से अगर आप यह पैन पे बना रहे हो तो आपको एक साइड दस मिनिट और फी दुसी तरह टान करके दस मिनिट रखना पड़ेगा और ढखका रखना पड़ेगा इसको बेक करने के लिए पैन पे 15 मिनिट तक मैंने इसको बेक कर दिया है 180 डिग्रीज पे अब पूरा शुगर सीरप जितना भी मैंने बनाया है अब डाल देंगे इसको पूरा ही अब हम इसको साइड से खोल देंगे कट करेंगे इसको चीज कुनाफा तयार है अगर आपको मेरी रेसिपी पसनाती है तो इसे लाइक करें शेयर करें और मेरी चैंग को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को दमाना भी नाबड़ें